The C language, जो है 1970s के आसपस हमने C language को हमने बनाया था और उसको upgrade करने के लिए, यानि उसका next version जो हमारे पास आया था, वो 1980s के आसपस आया था, जो हमारे पास C++ था, तो यानि कि आप कह सकते हो कि everything which is available in C language, जो सभी चीज़े C language के अंदर है, वो सभी चीज़े आप वो C++ में भी available है, तो यानि कि this C++ is a bigger set, वो बड़ा set है और C language वो subset है, लेकिन जो मैं Java को हमने बनाया था, जो Java जो है, it's not a super set, Java जो है, वो super set नहीं है, बट रधर C के कुछ ऐसे concept है, जो इसके लिए हमने Java में हमने उसको use किया है, उसके साथ साथ हमारे पास C++ के बहुत सारे concept है, जो हमन जावा में हमने बनाया है, और उसके साथ साथ, जावा में हमने कुछ अलग concept को हमने यहां से create किया है, यानि कि उसको बनाया गया है, right, so that is why we can say, Java is a different language, but I know some comparison, कुछ concept तो वहाँ पर used है, लेकिन yes, उसके साथ साथ भी बहुत सारे अलग concept जो है, वो Java में available है, अब जो भी ह हमारी class हो रही है, जो हमारी classes यहां पर चल रही है, I assume कि आपके पास Java language को करने से पहले, आपके पास पहले से कुछ ऐसे concept आपको पहले से आता होगा, जैसे या तो आपने C language पहले से किया है, या फिर आपने C++ को पहले से पढ़ा है, या फिर अगर आपने Python पहले से पढ़ number one is structures यानि कि structured programming language and the second one is objects so जैसे C language C language is a structured program यानि कि वहाँ पर हमारे पास कुछ programs होते हैं उसके साथ-साथ कुछ functions हैं कुछ functions हैं उन functions को हम लोग यहां से use करते हैं यानि कि आपके पास बहुत सारे modules बनाते हैं उसके साथ-साथ हमारे पास कुछ functions में यहां पर available है so you know what is a class चो class होता क्या है class is more like a mold mold आपने देखा होगा जब आपने कहीं पर आपने एक मूर्ती आपने कहीं पर देखी होगी तो जब यह एक मूर्ती ना बनाते हैं तो उसके लिए एक mold होता है और उससे आप बहुत अलग-अलग मूर्तियां, same मूर्तियां हम लोग वहां से बना पाते हैं same concept जो है वो class में भी काम करता है class में क्या होता है class it's kind of mold कि जिसके basis पर हम अलग-अलग objects को हम लोग यहां से बना सकते हैं, जैसे if you know a car car किस तरह की है car जो है, वो Honda car भी हो सकती है वो Maruti car भी हो सकती है वो Audi भी हो सकती है वो BMW भी हो सकती है तो we have different kind of cars right, so these are two different concepts so C language जो है it's structured programming language and C++ and Java these are class तो यहां पर हम एक class को बना सकते हैं ताकि similar kind of object हम create कर सकते हैं so how can you execute programs जब भी आप program को execute करते हैं let us suppose you have a C++ language जो हमारे पास है जब भी आपके पास एक C++ code है तो जब भी हम उसको execute करते हैं तो क्या-क्या steps हमारे पास आते हैं सबसे पहला हमारे पास एक source code है जो हम लोग बनाते हैं उसके बाद हम उसको preprocessor के पास जाते हैं उसके बाद हमारे पास आता है compiler, यानि कि preprocessor के बाद हमारे पास एक compiler, compiler जो है उसके साथ-साथ हम assembler को देते हैं, assembler जो है वो हमें एक object file देते हैं जिससे हम एक linker, field पर, एक linker पर जाता है, यानि कि जो भी आपकी libraries हैं, उनसे भी libraries को हम यहां से link करते हैं, और link करने का finally आप आपके बास executable file यहां से मिलती है, तो यह आपका पासे कुछ step है, जो हम C++ में use होता है, लेकिन अब जब भी मैं Java को use करता हूं, तो whenever you have a Java file, then you give it to a compiler, आप इसको compiler पर देते हैं, अब जो compiler है, वो हमें byte code देता है, और जो byte code है, वो एक compile time पर execute होता है, उसके बाद, जो byte code है वो हम उसको JIT compiler पर देते हैं, और जो JIT compiler जो है, वो एक native code यहां से देता है, यानि कि जो complete execution cycle है, वो थोड़ा अलग है, C++ की cycle है, वो अलग है, और Java की cycle है, वो दून अलग अलग है, अब तक आपने मेरी classes अगर आपने नहीं देखी है, फिर not seen this complete execution cycle, तो आप मेरी classes को भी य YouTube channel मेंने सब कुछ यहां से, जो language हमारे YouTube channel पर आपने मेरे को सारे चीज़े मेंने हां से share किया भी है, अब इसके features पर मैं आपको बुदाता हूँ, what is the difference between Java and C++, abstraction, encapsulation, inheritance, all of these things, C++ और Java में everything is same, the only thing is कि आपके पास C++ के अंदर हमार पास multiple inheritance होती है, लेकिन Java पे multiple inheritance नहीं होती, उसके बाद, molyphorism, static binding, and dynamic binding, everything is same, but operator overloading, जो है, वो C++ में हम operator overloading होती है, लेकिन Java में नहीं होती, उसके बाद, header files, तो header files जो है, हम C++ में हम header files use करते हैं, जैसे hash include stdio.h, but वो ही जो header files है, वो same जो header files है, वो Java में नहीं काम करते हैं, क्योंकि Java में कुछ और हम concept को use करते हैं, उसके साथ साथ pointers, तो हम C++ पे, हम pointers पे काम कर सकते हैं, हम उसके address को हम assume कर सकते हैं, बता सकते हैं, लेकिन Java पे आप pointers को use नहीं करते हैं, उसके लावा global variables, तो global variables जो है, वो C++ में होता है, लेकिन यही जो global variable है, वो Java में नहीं होता, but rather उसके जगे पर हम objects, उसके जगे पर हम class को use करते हैं, उसके लावा template class, तो template class जो है, वो C++ में होता है, लेकिन वो Java में नहीं होता, उसके लावा interference and packages जो concept है, वो Java पे हैं, लेकिन वो C++ में नहीं है, APIs, तो C++ में APIs नहीं है, but rather some of these APIs are also available in Java, so that is why huge difference between C++ and Java, Now some of these concepts that you should know, जो आपको पता होना चाहिए, everything, obviously there are 30, जो 30 ऐसे comparison है, जो आपको सब बता सकता हूँ, बड़ जो सबसे important है, जो इस समय पर मुझे आपको पता होना चाहिए, वो मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले, C++ is platform dependent language, C++ जो है, वो platform dependent है, लेकिन Java जो है, वो independent है, यानि कि उस program को आप कहीं पर भी execute कर सकते हो, चाहे वो Linux हो, चाहे वो Windows हो, चाहे वो Mac, हर जगे पर execute कर सकते हैं, Secondly, C++ is a compiled language, आप उसको compile करते हैं, compile के बाद ही आप उसको execution कर सकते हैं, लेकिन Java जो है, वो interpreted भी है, और उसके साथ साथ compiled भी है, वो compiled language भी है, और interpreted दोनों चीज़े यहाँ पर available है, C++ code is not portable, आप वो portable नहीं कर सकते हैं, port नहीं कर सकते हैं, लेकिन Java is portable, Java जो है portable है, उसके साथ साथ, automatic garbage collections, यानि कि, जो Java है, वो automatically garbage collections यहाँ पर है, लेकिन वो C और C++ के नहीं है, अपने memory को अपने create के हैं, लेकिन आप उसको use नहीं कर रहे हो, right, so everything taken by from, you know, automatic garbage collections from Java, memory management जो है, in C and C++ is manual, लेकिन, it is system controlled in Java, in C++, it supports operator and method overloading, but it does not support operator overloading in Java, तो Java के अंदर operator overloading नहीं होती, लेकिन, जो operator और method overloading जो है, वो C++ में available है, in C++, in Java, it supports only call by value, तो Java पे आपके पास call by value ही है, okay, so these are major concepts, I mean, this is a total 30 ऐसे points हैं, जो आप देख सकते हो, कि what is the difference between C++ as well as what is the difference between Java, okay, now let us see about variables, तो कौन-कौन से variables हैं, जो Java में available है, किर दोसके हैं, हृ, कि जो अजे हैं, हैंवाचरा, music कि कि अपके मेरा हैं,